नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे नए यूट्यूब चैनल जिसका नाम है theworldofchemistry, chemistry की दुनिया। आज हम लोग एप्लीकेशन पढ़ने वाले हैं resonance effects के। प्रीवियस लेक्चर्स में हम लोगों ने resonance effects या फिर mesomeric effects को पढ़ा था। आज हम लोग उस resonance effects या फिर mesomeric effects के एप्लीकेशन क्या हैं, कैसे उसके प्रॉब्लम्स हमारे एग्जाम्स में आ सकते हैं, उसको हम लोग आज डील करने वाले हैं। तो चलो देखिए, तो जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं एसिडिक स्ट्रेंथ को। तो अगर किसी भी, अगर किसी भी, आ, एसिड के अंदर इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप प्रेजेंट है, अगर किसी भी एसिड के अंदर इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप प्रेजेंट है, इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप कौन कौन से होते हैं? NO2, COOH, CN, C double bond O या फिर CHO। तो अगर किसी भी एसिड के अंदर इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप जैसे कि NO2, COOH, CN, CO या फिर CHO में से कोई भी प्रेजेंट है तो वो एसिडिक स्ट्रेंथ को क्या करेगा, इंक्रीज कर देगा। और जो एसिडिक स्ट्रेंथ होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है माइनस एम इफेक्ट के। और माइनस एम इफेक्ट कौन शो करते हैं? तो माइनस एम इफेक्ट शो करते हैं जो इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप होते हैं। तो acidic strength is directly proportional to the minus M effect, यानी जैसे जैसे माइनस एम इफेक्ट बढ़ता चला जाएगा एसिडिक स्ट्रेंथ भी हम लोग की वैसे ही बढ़ती चली जाएगी। यानी जैसे जैसे हम लोग का minus M effect, minus M effect increase करेगा, एसिडिक स्ट्रेंथ भी क्या होती चली जाएगी, बढ़ती चली जाएगी। यानी हम लोगों ने पढ़ा कि electron withdrawing group increases the acidic strength. और इलेक्ट्रॉन ग्रुप विथड्राइंग ग्रुप हमको याद रहने चाहिए कि कौन कौन से हैं, NO2 है, COOH है, CN है, C डबल बॉन्ड O है या फिर CHO है। तो जरा देखो, एक प्रॉब्लम यहाँ एग्जाम्पल में दिया गया है कि हमको दिया गया फिनॉल, मेटानाइट्रोफिनॉल, पैरानाइट्रोफिनॉल और इस आर्थोनाइट्रोफिनॉल में सबसे ज़्यादा एसिडिक कौन होगा। तो हमने अभी पढ़ा कि electron withdrawing group, electron withdrawing group अगर लगे हुए हैं तो वो क्या करेंगे, electron withdrawing group acidic strength को बढ़ाएंगे। तो फिनॉल के केस में कहीं भी, फिनॉल के केस में कहीं भी इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप नहीं लगा हुआ है, इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप नहीं लगा हुआ है, और जब इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप नहीं लगा हुआ है तो इसका एसिडिक स्ट्रेंथ कम होगा। लेकिन इसमें मेटानाइट्रोफिनॉल में, पैरानाइट्रोफिनॉल में और इस आर्थोनाइट्रोफिनॉल में इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप लगे हुए हैं। देखो NO2 लगा हुआ है, NO2 लगे हुए हैं, NO2 लगे हुए हैं। तो इसमें फिनॉल और ये मेटा, पैरा और आर्थो वाले में सबसे कम जो एसिडिक होगा वो कौन होगा? फिनॉल होगा, क्योंकि इसके पास कोई भी इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप नहीं है, इसके पास कोई भी इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप नहीं है, इसलिए ये सबसे कम एसिडिक होगा। अब हम बात करते हैं इस मेटानाइट्रोफिनॉल, पैरानाइट्रोफिनॉल और इस आर्थोनाइट्रोफिनॉल में, कि इस मेटानाइट्रोफिनॉल और पैरानाइट्रोफिनॉल और आर्थोनाइट्रोफिनॉल में कौन सबसे ज्यादा एसिडिक होगा। तो अगर electron withdrawing group ortho position पे है, अगर electron withdrawing group ortho position पे है तो उसका एसिडिक स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा होता है। फिर किसका होता है? जो electron withdrawing group para position पे होते हैं। और सबसे कम एसिडिक स्ट्रेंथ किसका होता है? जो मेटा पोजीशन पे NO2 ग्रुप लगा होता है, यानी जो मेटा पोजीशन पे अगर इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप प्रेजेंट है तो उसका सबसे कम एसिडिक स्ट्रेंथ। लेकिन एसिडिक स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा किसका? उसका होगा जो आर्थो पोजीशन पे इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप है। तो अगर आर्थो पोजीशन पे इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप है तो उसका सबसे ज्यादा, फिर किसका? पैरा का, उससे कम, फिर सबसे कम किसका? मेटा का। तो फिनॉल के बाद सबसे ज्यादा एसिडिक कौन? मेटानाइट्रोफिनॉल। और मेटानाइट्रोफिनॉल से ज्यादा एसिडिक कौन? पैरानाइट्रोफिनॉल। और पैरानाइट्रोफिनॉल सबसे ज्यादा एसिडिक कौन? आर्थोनाइट्रोफिनॉल। क्यों? क्योंकि ये आर्थोनाइट्रोफिनॉल जो है इसमें जो इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप है ये आर्थो पोजीशन पे है। तो अगर इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप अगर आर्थो पोजीशन पे दिखेंगे तो वो सबसे ज्यादा एसिडिक होगा। फिर किसका होगा? पैरा वाले का, और सबसे कम मेटा वाले का। और इसमें इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप है ही नहीं है, तो ये क्या हो गया? सबसे कम एसिडिक करेक्टर को रखेगा। दूसरी चीज देखो जरा, acidic strength decreases due to the presence of positive M effect. Positive M effect जैसे जैसे बढ़ेगा एसिडिक स्ट्रेंथ घटती चली जाएगी। पॉजिटिव एम इफेक्ट अगर बढ़ रहा है, पॉजिटिव एम इफेक्ट अगर बढ़ रहा है तो एसिडिक स्ट्रेंथ घटती चली जाएगी। और पॉजिटिव एम इफेक्ट शो कौन करते हैं? तो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप। जितने भी इलेक्ट्रॉन रिलीज करने वाले ग्रुप होते हैं, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होते हैं, वो एसिडिक स्ट्रेंथ को क्या करते हैं? तो एसिडिक स्ट्रेंथ को वो घटा देते हैं। और इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप कौन कौन से हैं? तो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग या इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप कौन है? OH है, SH है, OR है, SR है, NH3 है, या फिर हैलोजन वाले Cl है, Br है, I है, ये वाले हैं। तो हमको याद रखना पड़ेगा कि इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप कौन है और इलेक्ट्रॉन विड्राइंग ग्रुप कौन है। ये अगर है तो हम बता सकते हैं, किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में भी बैठेंगे तो हम लोग क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो लिखा है कि acidic strength decreases due to the presence of positive M effect. Positive M effect जैसे जैसे बढ़ेगा वैसे वैसे क्या होगा? एसिडिक स्ट्रेंथ घटेगा। और पॉजिटिव एम इफेक्ट शो कौन करता है? Electron releasing group. तो इसमें देखो जरा, फिनॉल और क्रिसॉल में पूछा है कि फिनॉल, ये फिनॉल है हम लोग का, ये क्रिसॉल है, तो फिनॉल और क्रिसॉल में सबसे ज्यादा एसिडिक कौन है? तो इस फिनॉल और इस क्रिसॉल में, इस फिनॉल के केस में सिर्फ इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप एक है, लेकिन इस क्रिसॉल के केस में इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप दो है। इसमें सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगा हुआ है और इसमें कितने, दो electron withdrawing group, electron donating group लगे हुए हैं। तो सबसे ज़्यादा एसिडिक कौन, ये फिनॉल। क्यों? क्योंकि इसके पास जो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है वो कम है, या इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप है वो कम है। तो हमको बस इतना बात याद रखना है कि इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप अगर लगा हुआ है तो वो एसिडिक स्ट्रेंथ को बढ़ाएगा, और इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप लगे हुए हैं तो वो एसिडिक स्ट्रेंथ को क्या करेंगे, घटाने का काम करेंगे। जितना ज़्यादा electron withdrawing group, acidic strength उतनी ही ज़्यादा, जितने, जितने जो हैं ज़्यादा electron releasing group, acidic strength उतना ही कम। तो ये फटाफट से आप लोग नोट कर लीजिए, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं और आगे की प्रॉब्लम्स को और इसके एप्लीकेशन को हम लोग सॉल्व करते हैं। तो फटाफट से देखिए जरा, आप दूसरा एप्लीकेशन हम लोग देखने जा रहे हैं कि बेसिक स्ट्रेंथ। तो बेसिक स्ट्रेंथ अब हम लोग देखने जा रहे हैं ना, बेसिक स्ट्रेंथ। चलिए हम लोग जरा देखें बेसिक स्ट्रेंथ। तो जो ये बेसिक स्ट्रेंथ होती है वो बेसिक स्ट्रेंथ इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है माइनस एम इफेक्ट के। बेसिक स्ट्रेंथ क्या होती है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है माइनस एम इफेक्ट के। यानी minus effect, minus M effect जैसे जैसे बढ़ेगा बेसिक स्ट्रेंथ क्या होती चली जाएगी, घटती चली जाएगी। तो बेसिक स्ट्रेंथ घटेगा कब, जब माइनस एम इफेक्ट वाले ग्रुप पर प्रेजेंट हो। यानी माइनस एम इफेक्ट वाले ग्रुप कौन कौन से, अगर एन ओ टू लगा हुआ है, सी डब्ल्यू एच लगा हुआ है, सी एन लगा हुआ है, सी डबल बॉन्ड ओ लगा हुआ है, या फिर सी एच ओ लगा हुआ है, तो ये बेसिक स्ट्रेंथ को क्या करेंगे, ये सारे के सारे बेसिक स्ट्रेंथ को क्या करेंगे, घटाएंगे। तो ये बेसिक स्ट्रेंथ को घटाएंगे, basic strength, sorry basic strength. तो जो ये बेसिक स्ट्रेंथ है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है माइनस एम इफेक्ट के। तो जरा देखो ये दिया हुआ है एन एच टू लगा हुआ है और इसमें एन एच टू के साथ साथ एन ओ टू लगा हुआ है। एक दिया है जिसमें बेंजीन रिंग से एन एच टू अटैच्ड है और जो दूसरा एग्जाम्पल दिया है उसमें एन एच टू के साथ एन ओ टू लगा हुआ है। ये तो हम लोग का इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, एन एच टू क्या इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है और इस इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगा हुआ है और इसमें क्या है, एक इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप लग गया है। तो अभी हमने पढ़ा कि इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप अगर लगा हुआ है, माइनस एम इफेक्ट शो करने वाला ग्रुप लगा है, तो ये बेसिक स्ट्रेंथ को घटा देगा। यानी सबसे ज़्यादा बेसिक कौन होगा, ये एनिलीन होगा। ये एनिलीन क्यों होगा, क्योंकि इसमें कोई भी माइनस यम इफेक्ट शो करने वाला इसमें ग्रुप नहीं है, लेकिन इस एग्जाम्पल में इस मॉलिक्यूल के स्ट्रक्चर में एक इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप लगा हुआ है NO2। तो इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप प्रेजेंट होने की वजह से इसका जो बेसिक स्ट्रेंथ है वो कम होगा और इसमें कोई भी इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप नहीं लगा हुआ है, इसलिए इसका बेसिक स्ट्रेंथ क्या होगा, ज़्यादा होगा। तो अगर कहीं भी इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप लगे हुए हैं तो इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप क्या करेंगे, बेसिक स्ट्रेंथ को घटाएंगे, बेसिक स्ट्रेंथ को घटाएंगे। इसलिए इन दोनों मॉलिक्यूल में अगर हम कंपैरिजन करते हैं तो ये एनिलीन जो है वो मोर बेसिक होगा। क्यों होगा? क्योंकि इसके पास जो है वो माइनस यम इफेक्ट शो करने वाले ग्रुप नहीं है, लेकिन इसके केस में माइनस यम इफेक्ट शो करने वाला ग्रुप लग गया है, इसलिए बेसिक स्ट्रेंथ को क्या कर देगा, घटा देगा। Basic strength increases due to the presence of plus M effect. अगर प्लस एम इफेक्ट बढ़ गया तो प्लस एम इफेक्ट होने की वजह से क्या होगा, बेसिक स्ट्रेंथ बढ़ने लगेगा। प्लस एम इफेक्ट अगर शो कर रहा है तो प्लस एम इफेक्ट शो करने की वजह से बेसिक स्ट्रेंथ क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगा। प्लस एम इफेक्ट शो करने वाले ग्रुप कौन कौन से, O H, S H, O R, S R, N H two, C L या फिर सी एच थ्री। तो इस एग्जाम्पल में देखो जरा, ये दो एग्जाम्पल दिए गए हैं। इस एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप यानी प्लस एम इफेक्ट शो करने वाले ग्रुप कितने हैं, इसमें प्लस एम इफेक्ट शो करने वाला सिर्फ एक ही ग्रुप है, लेकिन इसमें प्लस एम इफेक्ट शो करने वाला ग्रुप कौन कितने हैं, दो हैं। और अभी हमने पढ़ा कि अगर प्लस एम इफेक्ट वाले ग्रुप की नंबर ज़्यादा हो गई, प्लस एम इफेक्ट शो करने वाले ग्रुप की नंबर ज़्यादा हो गई, तो फिर क्या हो गया, उसका बेसिक स्ट्रेंथ बढ़ जाएगा। और इस मॉलिक्यूल में प्लस एम इफेक्ट शो करने वाले या इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप वाले दो ग्रुप लगे हुए हैं, इसलिए इसका बेसिक स्ट्रेंथ ज़्यादा और इसका बेसिक स्ट्रेंथ क्या, कम। तो अगर कहीं भी इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप लगे हुए हैं तो इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप क्या करेंगे, electron withdrawing group basic character को क्या करते हैं, electron withdrawing group basic character को क्या करते हैं, अ, घटाते हैं, और electron releasing group basic strength को बढ़ाते हैं। तो फटाफट से इसको नोट डाउन कर लीजिए ताकि आगे बढ़े हम लोग और, और इसके कुछ एग्जाम्पल, कुछ क्वेश्चन हम लोग कर सकें। देखिए जरा, अगर आपसे पूछा जाए कि carboxylic acid is stronger acid than phenol, carboxylic acid होता है वो स्ट्रॉन्गर एसिड है फिनॉल से, क्यों? तो अगर इसका रीजन अगर हमसे पूछा जाए कि carboxylic acid is stronger acid than phenol, why, क्यों ऐसा है कि ये स्ट्रॉन्गर एसिड है, तो कैसे हम लोग इसको बता सकते हैं। तो अभी हम लोगों ने जो, जो थ्योरी पढ़े इसका और इसके थ्रू हम लोग अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। तो सबसे पहले जरा हम स्ट्रक्चर बना लें, क्योंकि स्ट्रक्चर जब हम बनाना जान जाएंगे तो बहुत सारे प्रॉब्लम हम लोग बड़े आसानी से कर सकते हैं। तो देखो ये जरा फिनॉल का ये स्ट्रक्चर है, ये फिनॉल है और ये क्या है, कार्बोक्सिलिक एसिड है। कार्बोक्सिलिक एसिड का फॉर्म कैसे होता है, एच C double bond O और क्या होता है ओ एच। ये कार्बोक्सिलिक एसिड है, सी डबल ओ एच। ये हमारा है फिनॉल, फिनॉल, और ये हम लोग का क्या है, कार्बोक्सिलिक एसिड। देखो जरा, इसमें बेंजीन रिंग से जो ओ एच ग्रुप जुड़ा हुआ है और इसमें ओ एच जो ग्रुप जुड़ा हुआ है ये सी डबल बॉन्ड ओ से जुड़ा हुआ है। हम लोग क्या देख रहे हैं कि फिनॉल जो है इसमें ओ, फिनॉल में बेंजीन रिंग से ओ एच जुड़ा हुआ है और ये ओ एच कौन सा ग्रुप है, तो ओ एच जो है हम लोग का, ओ एच जो है हम लोग का वो है इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, या फिर इसी को हम लोग बोल सकते हैं इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप। और इसमें जो ओ एच जिससे जुड़ा हुआ है ये C double bond O group, ये कौन सा है, इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप। तो अब हम लोग देख रहे हैं कि फिनॉल के केस में इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगे हुए हैं या फिर इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप लगे हुए हैं, लेकिन कार्बोक्सिलिक एसिड के केस में इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप लगे हुए हैं। और अभी हम लोगों ने पढ़ा कि इलेक्ट्रॉन जो विथड्राइंग ग्रुप है अगर वो ज़्यादा है, इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप बढ़ेंगे तो एसिडिक स्ट्रेंथ, एसिडिक स्ट्रेंथ भी क्या होगा, बढ़ने लगेगा। कि अगर इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप बढ़ेंगे तो एसिडिक स्ट्रेंथ भी बढ़ेगा। इसके केस में कोई इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप नहीं है, इसमें इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप है ही नहीं, क्या इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है। और इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप जो होते हैं वो एसिडिक स्ट्रेंथ को क्या करते हैं, एसिडिक स्ट्रेंथ को घटाने का काम करते हैं, और electron withdrawing group acidic strength को बढ़ाते हैं। तो in the, in the case of carboxylic acid OH is attached with the C double bond O group, which is an electron withdrawing group, and due to the electron with due to the presence of electron withdrawing group, carboxylic acid is stronger acid as compared to phenol. In the case of phenol, only electron donating groups are present, and electron donating group decreases the acidic strength. तो कार्बोक्सिलिक एसिड स्ट्रॉन्गर एसिड है। क्यों कार्बोक्सिलिक एसिड है जी? क्योंकि कार्बोक्सिलिक एसिड में जो OH है इससे से जो इससे C double bond O group लगा हुआ है, और ये C double bond O group क्या है, इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप है, और electron withdrawing group acidic strength को क्या करते हैं, बढ़ाने का काम करते हैं। लेकिन फिनॉल के केस में इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगा है, और इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप क्या करते हैं, एसिडिक स्ट्रेंथ को घटाने का काम करते हैं। तो in the case of carboxylic acid OH is attached with electron withdrawing group. Due to this, due to this S carboxylic acid is a stronger acid. But in the case of, but in the case of, but in the case of phenol, but in the case of phenol, OH group is present and OH group is a electron donating group. तो due to the presence of electron donating group phenol is less basic. तो फटाफट से इसको नोट डाउन कर लीजिए ताकि हम लोग आगे बढ़े और आगे के क्वेश्चंस को और हम लोग सॉल्व कर सकें। देखिए ज़रा, अगर आपसे ऐसे फिर एक क्वेश्चन दे कि इसमें बताइए कि एसिडिक स्ट्रेंथ किसमें सबसे ज़्यादा है, किसका एसिडिक स्ट्रेंथ सबसे ज़्यादा है। पहले वाले में बेंजीन रिंग से सी डब्ल्यू एच जुड़ा हुआ है, बेंजोइक एसिड है, इसमें ये वाली आर्थो पोजीशन, ये वाली मेटा पोजीशन, मेटा पोजीशन पे एन ओ टू ग्रुप लगा हुआ है, बेंजोइक एसिड के मेटा पोजीशन पे एन ओ टू लगा हुआ है, इसमें बेंजोइक एसिड के पैरा पोजीशन पे एन ओ टू लगा हुआ है और इसमें बेंजोइक एसिड के आर्थो पोजीशन पे एन ओ टू ग्रुप लगा हुआ है। तो ये हम लोग का बेंजोइक एसिड, ये मेटा नाइट्रो बेंजोइक एसिड, ये पैरा नाइट्रो बेंजोइक एसिड और ये आर्थो नाइट्रो बेंजोइक एसिड। तो इसमें पूछा है कि एसिडिक स्ट्रेंथ किसका ज़्यादा होगा। तो अभी हम लोगों ने पढ़ा कि अगर इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप लगे हुए हैं तो इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप जितने ज़्यादा होंगे एसिडिक स्ट्रेंथ उतना ही हम लोग को क्या मिलेगा, ज़्यादा हो जाएगा। अभी हम लोगों ने पढ़ा कि इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप ज़्यादा तो एसिडिक स्ट्रेंथ ज़्यादा। तो इस बेंजोइक एसिड में इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप कितने हैं, इसमें इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप केवल एक है। लेकिन अगर इसमें और इसमें और इसमें देखा जाए तो दो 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 इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप, इस तीनों में अगर हम देखें तो दो इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप लगे हुए हैं और इसमें सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप लगा हुआ है। यानी सबसे कम एसिडिक कौन होगा, तो ये होगा जिसमें एक लगा हुआ है। अब आते हैं हम किसमें, इन तीनों में, मेटा वाले में, आर्थो वाले में, सॉरी मेटा वाले में, पैरा वाले में और आर्थो वाले में, कि कौन एसिडिक स्ट्रेंथ ज़्यादा होगा। तो आपको अभी हमने प्रीवियस क्वेश्चंस में कराया हुआ है, बताया है आज ही के लेक्चर्स में कि जो आर्थो पोजीशन पे अगर इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप है, आर्थो पोजीशन पे अगर इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप है तो वो सबसे ज़्यादा एसिडिक होगा। फिर उसके बाद कौन होता है, तो पैरा वाला, और सबसे कौन कौन सा, मेटा वाला। तो ये जो बेंजोइक एसिड है वो सबसे कम एसिडिक है, क्यों? क्योंकि इसके पास सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप है। ये मेटा, आ, पैरा और आर्थो वाले के पास दो इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप है, इसलिए इससे ये सब ज़्यादा एसिडिक होंगे। लेकिन अगर आर ये मेटा, पैरा और आर्थो में से चुनना हो कि कौन सबसे ज़्यादा एसिडिक होगा, तो हमेशा जो आर्थो वाला होता है वो सबसे ज़्यादा एसिडिक होता है, फिर अगर पैरा वाला, फिर उस सबसे कम कौन सा, मेटा वाला। तो अगर आर्थो पोजीशन पे इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप लगे हुए हैं तो वो सबसे ज़्यादा एसिडिक होगा। फिर कौन सा, मेटा पोजीशन पे अगर इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप लगा हुआ है, फिर सॉरी पैरा पोजीशन पे इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप लगा हुआ है, और सबसे कम को इसका जिसमें मेटा पोजीशन पे एन ओ टू ग्रुप लगा हुआ है। तो ये इसका ऑर्डर जो है वो हो सकता है। तो फटाफट से इसको भी नोट कर लीजिए ताकि हम लोग आगे बढ़े और आगे के क्वेश्चन को डील करें।
देखिए जरा इसी के एप्लीकेशन से रिलेटेड एक और क्वेश्चन है जो पूछा जाता है कि ammonia and aliphatic amines are stronger bases than aniline why. जो अमोनिया और एलिफेटिक एमीन्स होते हैं इसका बेसिक स्ट्रेंथ ज़्यादा होता है एनिलीन से, ऐसा क्यों? तो हमको क्वेश्चन पूछा है तो इसको चला जरा हम लोग देखते हैं इस क्वेश्चन का आंसर कि क्यों होता है ऐसा। तो हमको सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर आना चाहिए। स्ट्रक्चर कैसा, अमोनिया का स्ट्रक्चर कैसा होता है? तो अमोनिया का फार्मूला होता है एन एच थ्री और इसके पास होते हैं एक lone pair electron. Aliphatic amine का फार्मूला कैसे होता है? तो एलिफेटिक एमीन होता है आर एन एच टू, इसके पास भी होते हैं लोन पेयर इलेक्ट्रॉन। और एनिलीन कैसे होता है? तो एनिलीन होता है कुछ यूं, एन एच टू लगा होता है, ये हम लोग का एनिलीन है। तो कह रहा है कि अमोनिया, ये हम लोग का अमोनिया है, अमोनिया, ये हम लोग का एलिफैटिक, एलिफैटिक एमीन है, ये हम लोग का एनिलीन है। कह रहा है कि इसमें जो अमोनिया है और एलिफेटिक एमीन है ये स्ट्रॉन्गर बेस हैं एनिलीन से, ऐसा क्यों? तो जब हम लोग देखे हैं कि बेस को डिफाइन करने के लिए, बेस को डिफाइन करने के लिए जो इलेक्ट्रॉनिक थ्योरी आई है, जो मॉडर्न इलेक्ट्रॉनिक कंसेप्ट है कि बेस कौन होते हैं, तो बताया गया है कि जो इलेक्ट्रॉन पेयर, इलेक्ट्रॉन पेयर्स को डोनेट करते हैं, जो इलेक्ट्रॉन पेयर को डोनेट करते हैं वो क्या होते हैं, बेस होते हैं। तो बेस क्या करते हैं, बेस जो होते हैं वो इलेक्ट्रॉन पेयर को डोनेट करते हैं। तो अमोनिया के पास भी लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन पेयर है, ये भी डोनेट कर सकता है, इसलिए बेस है। एलिफेटिक एमीन्स है, इसके पास भी इलेक्ट्रॉन पेयर है, ये भी डोनेट कर सकता है, इसलिए ये भी बेस है। एनिलीन के पास भी लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है, तो ये भी अपने लोन पेयर इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है, इलेक्ट्रॉन पेयर को डोनेट कर सकता है, इसलिए ये भी बेस है। और मॉडर्न इलेक्ट्रॉनिक कंसेप्ट क्या कहता है कि bases are those substance which have a capacity to donate their electron pair. Bases are those substance which have a capacity to donate their electron pair. जो इलेक्ट्रॉन पेयर को डोनेट करे वो बेस। तो इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करने के लिए इलेक्ट्रॉन पेयर होने चाहिए, तीनों के पास है, अमोनिया के पास भी है, एलिफेटिक एमीन के पास भी है, एनिलीन के पास। यानी जो जितनी आसानी से अपने लोन पेयर इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देगा, इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर देगा, वो उतना ही अच्छा बेस माना जाएगा।
तो इन दोनों के पास देखो, अमोनिया के पास जो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है ये आसानी से डोनेट कर सकता है, एलिफेटिक एमीन के पास है ये भी आसानी से डोनेट कर सकते हैं। लेकिन जो ये एनिलीन है, क्या ये एनिलीन जो है वो अपने लोन पेयर इलेक्ट्रॉन या फिर इलेक्ट्रॉन पेयर को आसानी से डोनेट कर सकता है? तो जरा हम लोग देखें कि क्या ये डोनेट कर सकता है। तो जो एनिलीन में जो एन एच टू ग्रुप लगा हुआ है, ये एन एच टू ग्रुप कौन सा होता है? प्लस एम इफेक्ट शो करता है। ये कौन सा इफेक्ट शो करता है? प्लस एम इफेक्ट शो करता है। ये प्लस एम इफेक्ट शो करता है। जब प्लस एम इफेक्ट शो करेगा तो कितना क्या होगा जरा देखिएगा। ये हम लोग का, अगर ये हम लोग का है स्ट्रक्चर एनिलीन का, इसमें है एन एच टू के पास lone pair electron, electron pair, ये प्लस एम इफेक्ट शो करेगा। प्लस एम इफेक्ट शो करता है तो करता क्या है, ये अपने लोन पेयर इलेक्ट्रॉन रिंग की तरफ फेंकता है, और जब लोन पेयर इलेक्ट्रॉन रिंग की तरफ फेंकेगा तो दो इलेक्ट्रॉन से एक बॉन्ड बनेगा, और एक बॉन्ड बनता है तो एक बॉन्ड टूटता है। यानी इसका जो इलेक्ट्रॉन है ये तो रिजोनेंस शो करने लगा, फ्री है ही नहीं कि वो डोनेट कर सके, लेकिन ये रिजोनेंस नहीं शो कर रहा, ना रिजोनेंस ये शो कर रहा है, ना रिजोनेंस ये कर रहा है, ये तो रिजोनेंस शो ही नहीं कर रहे हैं, तो इसका बेसिक स्ट्रेंथ तो ज़्यादा ही होगा, लेकिन ये रिजोनेंस शो करने लग रहा है। कैसे शो कर रहा है? ये अपने दो इलेक्ट्रॉन रिंग की तरफ फेंकेगा एक बॉन्ड बनाने के लिए, तो एक बॉन्ड बनेगा तो उससे पहले एक बॉन्ड टूट भी जाता है, तो इसका एक रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगा। कैसे बनेगा जरा ध्यान से देखिएगा। ये एन एच टू है, यहां से दो इलेक्ट्रॉन फेंका एक बॉन्ड बनाने के लिए, यहाँ एक बॉन्ड बना, तो जब दो इलेक्ट्रॉन डोनेट किया तो उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा, ये वाला बॉन्ड टूट के यहाँ शिफ्ट हो जा रहा है, तो बॉन्ड के शिफ्ट को हम दिखा दें, एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन हमने दिखा दिया, ये वाला बॉन्ड हमने टच नहीं किया है, जैसा है वैसा ही, ये वाला बॉन्ड भी हमने टच नहीं किया है, जैसा है ठीक वैसा ही। फिर क्या होगा, यहाँ से फिर ही रिजोनेंस होगा एक बार और, एक बॉन्ड यहाँ बनेगा और एक बॉन्ड टूट के यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, तो फिर एक और रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर हमको मिलेगा। कैसा रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर मिलेगा, तो जरा ध्यान से देखिए, एक बार और रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर हमको मिलेंगे। ये एन एच टू है, डबल बॉन्ड एन एच टू पे पॉजिटिव चार्ज, ये देखिए यहाँ से एक बॉन्ड बन रहा है, यहाँ एक बॉन्ड बन रहा है, तो यहाँ हम एक बॉन्ड बना देते हैं। ये वाला बॉन्ड टूट के यहाँ शिफ्ट हो जा रहा है, तो यहाँ हम बॉन्ड की शिफ्टिंग दिखा देते हैं। ये वाला बॉन्ड हमने टच नहीं किया, जैसा था वैसा ही। ये एक बार और रिजोनेंस शो करेगा, तो यहाँ से एक बॉन्ड बनेगा, ये वाला बॉन्ड टूट के यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, तो यहाँ से एक और रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर मिलेगा। कौन सा, जरा देखो तो, यहाँ से एक और रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर, ये डबल बॉन्ड NH2 पे पॉजिटिव चार्ज, ये वाला बॉन्ड हमने टच नहीं किया है, जैसा है वैसा ही। यहाँ से एक बॉन्ड बना रहे हैं, यहाँ पे तो एक बॉन्ड हम यहाँ बना देंगे। ये वाला बॉन्ड टूट के यहाँ शिफ्ट हो रहा है तो दो इलेक्ट्रॉन को यहाँ हम दिखा देंगे। यहाँ से एक बार और रिजोनेंस शो करेगा तो ये क्या होगा, अगर एक बार और रिजोनेंस शो करे तो यहाँ एक बॉन्ड बनेगा और यहाँ से एक बॉन्ड टूट के यहाँ शिफ्ट होगा, तो फिर क्या हो जाएगा, यहाँ से एक बॉन्ड बने और एक बॉन्ड यहाँ टूट के शिफ्ट हो जाए तो जो पहला वाला स्ट्रक्चर है हमको फिर से मिल जाएगा। और जहाँ से भी पहला वाला स्ट्रक्चर हमको मिल जाता था तुरंत वहाँ हम लोग कौन सा स्ट्रक्चर बनाते थे, तो तुरंत हम लोग वहाँ बनाते थे रिजोनेंस हाइब्रिड स्ट्रक्चर। कौन सा स्ट्रक्चर, रिजोनेंस हाइब्रिड स्ट्रक्चर। ये हम लोग का है रिजोनेंस हाइब्रिड स्ट्रक्चर। ये कौन से हैं, इसको हम लोग स्ट्रक्चर को बोलते हैं mesomeric structure, mesomeric structure, mesomeric structures, mesomeric structure, mesomeric structure या फिर कैनोनिकल स्ट्रक्चर, या फिर इसी को हम लोग बोलते थे हम लोग रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर। तो ये जो हमारे हैं एनिलीन है, इन एनिलीन में जो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है वो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन डोनेट नहीं कर सकता है, वो डोनेट करने में दिक्कत है। क्यों? क्योंकि ये पॉजिटिव यम इफेक्ट शो कर रहा है, तो ये पॉजिटिव यम इफेक्ट शो करेगा तो क्या करेगा, ये लोन पेयर इलेक्ट्रॉन रिंग की तरफ फेंकेगा, रिजोनेंस ये शो करने लगेगा। यानी इसका जो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है वो डोनेट करने के लिए फ्री नहीं है। एनिलीन का जो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है वो डोनेट करने के लिए फ्री नहीं है, लेकिन ये अमोनिया और एलिफेटिक एमीन के जो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है वो फ्री हैं डोनेट करने के लिए। इसीलिए अमोनिया और एलिफेटिक एमीन में सबसे ज़्यादा बेसिक कौन होते हैं, एलिफेटिक एमीन और अमोनिया होते हैं, किसके, एनिलीन से। तो जितने भी बेसेस होते हैं मॉडर्न इलेक्ट्रॉनिक कंसेप्ट के थ्रू, कि मॉडर्न इलेक्ट्रॉनिक कंसेप्ट क्या कहता है कि bases are those substance which have a capacity to donate their electron pair, और जो जितनी आसानी से अपने इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करेगा वो उतना ही अच्छा बेस। लेकिन NH2 के केस में, एनिलीन के केस में, इस एनिलीन के केस में जो NH2 है उसके पास जो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है वो रिजोनेंस शो करने लग रहे हैं, और जब ये रिजोनेंस शो कर रहा है तो फ्री नहीं है कि ये डोनेट कर सके। लेकिन इन दोनों के केस में जो क्या है, फ्री है, ये इलेक्ट्रॉन पेयर को डोनेट कर सकते हैं, इसलिए अमोनिया और एलिफेटिक एमीन क्या है, स्ट्रॉन्गर एसिड्स हैं। तो आज के इस लेक्चर्स में हम लोगों ने फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट भी आप लोग ले लीजिएगा, फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि हम लोग आगे चलेंगे और अपने अगले लेक्चर्स को पढ़ेंगे।
आज के इस लेक्चर्स में हम लोगों ने resonance effects के एप्लीकेशन को पढ़ा है। इसके प्रीवियस लेक्चर्स में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, तो इसके प्रीवियस, प्रीवियस, प्रीवियस लेक्चर्स में हम लोगों ने पढ़ा था इस resonance effects या फिर mesomeric effect को। अब जो अगली वीडियो आने वाली है, कल ही आएगी वो भी वीडियो, उसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे, उसमें हम लोग पढ़ेंगे, अ, हाइपर कंजुगेशन को। और हाइपर कंजुगेशन पढ़ाने के बाद आपके जो टर्म, अ, आपके जो मिड टर्म एग्जाम होने वाले हैं उसमें जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आने वाले हैं उसको मैं टारगेट करके करा दूंगा, ताकि वो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो जो आपके बोर्ड एग्जाम्स में आने वाले हैं वो भी सारे टच हो जाएं और आप अच्छे से अच्छा नंबर गेन कर सके। तो टॉप 10 क्वेश्चन मैं कराऊंगा आपको, और उस टॉप 10 क्वेश्चन में ही आपके जो अभी जो एग्जाम होने वाला है वो दिवाली के बाद से, उसमें आपके सारे क्वेश्चन जो आए हुए होंगे वो सॉल्व होते चलेंगे। तो फटाफट से आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस ये वीडियो शेयर करिए, ताकि और सारे बच्चे जो इस Bsc 1st semester में पढ़ रहे हैं वो क्या कर सके, वो अपनी स्टडी को अच्छी तरीके से डील कर सके और अच्छे नंबर्स ला सके। तो thank you so much for watching my video, please subscribe my video, thank you so much.